हम्म।
उनको हमेशा नहीं छेड़ना। जब नया हार्ड ड्राइव लगाओ तभी पार्टीशन को छेड़ना, अदरवाइज क्या होता है कि पार्टीशन के टाइम पे लोग जो है डेटा भी फॉर्मेट कर देते हैं।
हम्म। यहाँ वो सी ड्राइव की जगह डी सब।
हाँ, तो फिर आपके लिए भी प्रॉब्लम हो जाएंगी।
नहीं, हम खुद ही विंडो डालेंगे इसमें।
हाँ, खुद डालिए, क्या दिक्कत है।
ना, खुद डालते ही रहे अभी तक अपने ये कंप्यूटर।
सबसे बढ़िया बेहतर आपका मशीन भी अच्छा है, कूलर भी आपने ऐसे लगा दिया कि चलता रहेगा, ये जल्दी ख़राब होने वाला नहीं है।
वो 1500 का अंतर आ रहा था हमने।
1500 रुपये देखो यार, 1500 रुपये में अगर बेहतर अच्छा चीज़ मिले तो अच्छा लो ना।
और उसका उपयोग हम दूसरे में कर लेंगे, इसका जो कंप्यूटर वो, तो वो दोनों चीज़ें बनी रहेंगी।
हाँ
जब खराब रहा या कुछ हुआ तो निकाल के फिर सर्विस सेंटर भेज दो।
बिल्कुल, इसको ये जो है ना ई ड्राइव, इधर इसको नहीं, यहाँ पे ये इस पर क्लिक कीजिए, यहाँ बीच में, यहाँ से चेंज, हाँ चेंज ड्राइव, हाँ चेंज कीजिए, ई इसको डी बनाओ।
राइट क्लिक लेटर एक ही जगह।
अब सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ देता हूँ जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है ट्रेनिंग।
जी जी।
क्योंकि ट्रेनिंग के बिना क्या करोगे। ट्रेनिंग का वीडियो मैं कॉपी कर देता हूँ A to Z।
हम्म,
ये जहाँ पे मैं क्लासेस देता हूँ वहाँ की ये वीडियो है।
हम्म,
इसको आप देखोगे और इससे सीखोगे तो आपको 14 दिन लगेगा।
जी।
एक एक घंटा अगर आप सीखोगे तो 14 दिन आपको लगेगा इसको चलाने में और इसको सीखने में और समझने में, क्योंकि कोई भी आदमी एक दिन में किसी को कोई नहीं सिखा सकता।
हम्म। नहीं नहीं, और हम पिनाकल चलाते रहे तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी।
लेकिन फिर भी एक चीज़ होता है ना कि किसी दूसरे चीज़ पे आप शिफ्ट हो रहे हो तो थोड़ा सा
हाँ, वो सीक्वेंस सही होना चाहिए। जैसे अपन कीबोर्ड पे उंगली पटकते हैं तो वो सही जगह उंगली पहुंचना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो है हमारा हो गया जी कॉपी। अभी हम इसको इंस्टॉलेशन करते हैं EDSH को, क्योंकि फर्स्ट टाइम मैं करता हूँ, सेकंड टाइम आप खुद करना। मैं आपको इसमें मिक्सिंग करके भी अभी बताऊंगा ताकि आपको समझ में थोड़ी बातें आ जाए।
हम्म,
ये लीजिए, ये हमारा सेटअप है।
जी।
पहला आपने क्विक टाइम प्लेयर को इंस्टॉल करना है, क्योंकि ये नया मशीन है, टाइम नहीं लगेगा, फास्ट में हो जाएगा।
सीक्वेंस सही रखेंगे टाइम।
सब चीज़ सेम ही करना है, कुछ भी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा नहीं करने हैं।
हम्म,
कह रहे थे कि मैं कौन सा लूंगा, 12 कौन सा बताए थे,
वो यही 13,500,
13,500 तो मैं आइडिया दिया था आपको,
12,400।
12,400, 12,400 में और इसमें बहुत का फर्क है।
हम्म,
12,400 प्रोसेसर 15,400 रुपये के मिलता है और ये प्रोसेसर आपको 23,000 के मिलता है।
हम्म, हम्म,
उसके अंदर में 6 कोर होता है और इसके अंदर में आपको 14 कोर मिलते हैं, 8 कोर का डिफरेंस है।
हम्म। और ये बता रहे थे परफॉर्मेंस में 12,700 के को बीट करता है।
बिल्कुल सही बात है, कोई दो राय नहीं है इसमें।
हम्म,
नेहरू प्लेस से आए हो, नेहरू प्लेस के अंदर में तो आपको पता ही है, एक से एक कार्टून भी है वहाँ पे।
हम्म,
वहाँ के लोगों से आप क्या ही दिमाग,
वो तो सब कंफ्यूज कर देंगे उनकी अगर मानने लगे।
जब तक कंफ्यूज आप नहीं होगे तब तक आप वो चीज़ें पे जो है ना,
ध्यान आप कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाओगे, उनके हिसाब से नहीं चल पाओगे, रेट नहीं दे पाओगे।
नहीं, हाँ, बहुत सारे समस्याएं होते हैं।
<laughs>
प्रीमियर हमने इंस्टॉल कर दिया, EDS हमने इंस्टॉल कर दिया, और जो है फोटोशॉप हमने इंस्टॉल कर दिया।
जी
अब हमारा जो है ये पीसी रेडी है काम करने के लिए।
जी।
तो पहला स्टेप क्या होगा हमारा, वो हम देखते हैं। जो ये लोकेशन है, फाइल नेम लिखा है ना ये वाला, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म
मैं फिलहाल MM कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने बाय डिफॉल्ट इसको डी ड्राइव बैकअप नाम से फोल्डर बना करके वहाँ डाल दिया है।
हम्म
जब कभी आप एडिट करो, क्योंकि भैया ये कंप्यूटर है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो आप पहला काम ये करना कि अपना फुटेज को टाइमलाइन पे लाना।
हम्म। चेंज हो सकता है। हम्म।
मान लीजिए अभी काम कर रहे हो, लाइट कट गया, आप क्या करोगे?
दोबारा वो शुरुआत से फिर।
शुरुआत से करना पड़ेगा। अगर आपने कंट्रोल ए से कर दिया फर्स्ट टाइम पे, तो जब लाइट भी कटेगा तो ये जो है वहां से आप बैकअप इसको उठा सकते हो।
हम्म हम्म।
ठीक है, अब हम आ जाते हैं जी अपने प्रोजेक्ट के ऊपर में, मिक्सिंग करने वाले पे।
जी
तो इंपोर्ट प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, ब्राउज करेंगे और जो है अपने डेटा के अंदर में चलेंगे। ये मेरा प्रोजेक्ट बना हुआ है।
जी।
अगर आपके वहाँ 3D चले तो इसके अंदर में 3D भी प्रोजेक्ट है, अगर आपके यहाँ सिनेमैटिक चले तो इसमें सिनेमैटिक भी प्रोजेक्ट हैं।
हम्म। और लिखा हुआ सिनेमैटिक और 3D अलग अलग लिखा हुआ है।
हाँ, ये वाला 3D है।
जी।
तो मान लीजिए कि मैं यहाँ से इसको खोलता हूँ तो सगाई ले लेते हैं, सगाई आ जाएगा तो ये फाइल ये रीड करने लगेगा।
हम्म हम्म
यहाँ पे देखे थे रीड कर रहा था, तो उसको पूरा रीड करने देना। अब आपने यहाँ पे गाना को सिलेक्शन करना है इधर कि मुझे कौन सा गाना चाहिए, जो भी आपको गाना चाहिए उस गाने में डबल क्लिक करना। ओके, शिफ्ट ए से सेलेक्ट, कंट्रोल सी से कॉपी।
हम्म। कॉपी। हम्म
जैसे एडिट किया है आपने देखा कितने कट लगे हुए हैं, फिर इसको एक्सपोर्ट करेगा।
हम्म
तो आप शट डाउन कर दीजिए पीसी को। एक साल के अंदर में कभी भी डेटा डिलीट उलीट हो जाए तो आप मेरे से जाकर के फ्री ऑफ कॉस्ट ले जा सकते हो।
हम्म। जी जी।
ठीक है जी। अब बाकी SSD की वारंटी 5 साल का है ही, आपको कोई दिक्कत ही नहीं होगा।
हम्म।
ये सारे के सारे ऑनलाइन होते हैं, आपका बिल गुम भी हो जाए कोई मतलब नहीं, क्योंकि जिससे भी आपने कंप्यूटर लिया है या फिर सामान लिया है तो कहीं पर भी अगर आपका ये बिल भी गुम हो जाए, बशर्ते हाँ GST का बिल कटा हुआ होना चाहिए तो फायदा है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
बिना GST का अगर आपको बिल काट के दे दिया तो कोई फायदा नहीं है।
तो गारंटी उसी से मिलेगी।
अभी जो आप ये पीसी चला रहे हो, ये कैसे आपको लग रहा है देखें चलाने में?
बहुत बहुत ही कंफर्टेबल है वो, क्लिक करते ही हर चीज।
फास्ट में चल रहा है, रेंडिंग भी, इसका रेंडिंग टाइम भी बेस्ट है
हम्म। रेंडरिंग टाइम तो बहुत ही बढ़िया है जो, और डाउनलोडिंग स्पीड है, EDS कम से कम 1 मिनट में ही डाउनलोड हो गया पूरा पूरा EDS इंस्टॉल।
बिल्कुल। तो आप install हो गया, बड़ी बात है ना।
हम्म।
अब इससे ज्यादा फास्ट क्या चाहिए आपको?
और सबसे बड़ी बात है कि आपको प्राइस भी कम लगा,
हाँ हाँ, प्राइस प्राइस तो बहुत कम। सही का।
प्राइस तो कम लगा, अगर जितने के मैं ले रहा था उससे भी ज्यादा आपको कम में मिला।
हम्म।
और क्या चाहिए बड़ी आपको?
जी।
अब बाकी तो पता ही नहीं, दूसरे लोग तो कितना क्या करते हैं पता नहीं।
अब जो पूरा हमने वहीं ऑनलाइन पूरा सर्च किया, फिर हम आए, हमने व्हाट्सएप पे सबसे संपर्क किया, उनको दिया अपना अपना बिल बना के दिया, आप इसमें राजी हो काम करने के लिए कि नहीं?
हाँ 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 बिल्कुल।
तो हमने बोला हम राजी हैं, तो हमने कहा हम भी राजी हैं, आ रहे हैं। <laughs> हम्म।
तो ऐसे ही तो होते हैं ना, अगर आप एनालाइज नहीं करते तो
तो फिर वो अपने हिसाब से बताते हैं।
फिर आपको पैसे ज्यादा खर्चा होता ना।
वो तो लगता ही।
बड़ी बात है, चलो अच्छी बात है।
हम्म।
लेकिन ये पीसी चलने में
चलने में तो बहुत ही सुपर है।
13500 प्रोसेसर लगा है MSI के मदरबोर्ड, और 11 TB का एक जो है आपका NVMe है, और एक जो है आपका साटा वाला हार्ड ड्राइव SSD है, सॉरी वारंटी 5-5 साल की वारंटी है, 5 साल वारंटी है, तो दिक्कत ही नहीं होगा, स्पीड में कोई दिक्कत ही नहीं है।
जी। उसकी भी 5 साल गारंटी है। कांस्टेंट की उसकी भी 5 साल। जी। हम्म।
एक्सपोर्ट हमने अभी किया है सिनेमैटिक वाला, देखे आपने, बहुत फास्ट है।
हम्म। बहुत फास्ट।
अगर वही जो आप सिंगल लेयर पर करोगे तो
1/4 से कम टाइम लगा मतलब।
बिल्कुल बिल्कुल मशीन चलने में आपका परफेक्ट है, मशीन में कोई इशू। एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि कभी भी ऊपर से जो है ना कोई चीज ढकना मत,
जी जी। एयर फ्लो है।
एयर फ्लो के लिए।
जी
मैक्सिमम लोगों को जो समस्याएं आता है वो एयर फ्लो का ही आता है, तो इसको ढकना नहीं।
जी। इसमें इस तरफ भी खुला दे दिया ऐसे भाई।
ये तो एयर फ्लो के लिए है ना, ये इसीलिए दिया, जितने भी आज की डेट में कैबिनेट आता है इनमें एयर फ्लो अच्छा होता है, जितना ज्यादा एयर फ्लो अच्छा रहेगा।
हम्म। हम्म। और इसीलिए हमने वो छोटा वाला नहीं लिया, 2900 वाला।
नहीं लिया, हाँ स्पेस मिलना चाहिए तो ज्यादा बढ़िया है।
हमने कहा स्पेस मिलना चाहिए।
लेकिन सही है आपका टेम्पर ग्लास है सिंगल पे, वो भी मैग्नेटिंग वाला है, देख रहे हो इसमें मैग्नेट है, ठीक है।
जी। हम्म।
नट बोल्ट का कोई लफड़ा ही नहीं। प्लस इसके अंदर में दो फैन यहाँ पे लग गया, दो बीच में लग गया कूलर, ये कभी तो प्रोसेसर हीट ही नहीं होगा कभी भी आपको
जी। उसमें मल्टी कोर और सिंगल कोर दोनों किए थे, तो तापमान में 60 डिग्री से ज़्यादा ऊपर नहीं गया,
हाँ जाएगा ही नहीं,
डाउन ही रहा।
वो कभी नहीं जाएगा। रीजन क्योंकि कूलर कितना बड़ा है आप देखो ना, 60 डिग्री अगर मान लीजिए
हम्म। और फुल फुल उस पर चला दिया, फुल फुल कैपेसिटी पर।
कैपेसिटी है तब जाकर के 60 पे पहुंचा, तो बड़ी बात है, और क्या चाहिए।
हम्म।
चलो ठीक है सर जी, इसको पैक किया जाए।
ठीक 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 है।
मशीन चलाने में आपको बेस्ट लगा
बेस्ट बिल्कुल। और अभी हम काम करेंगे।
तो भी आप मेरे को घर पे जाने के बाद में एक वीडियो बना करके व्हाट्सअप कर देना, ठीक है सर।
जी जी जी।
चलो ठीक है सर।